नमस्कार प्रिय दर्शकों, आज हम चर्चा करने जा रहे हैं फरवरी महीने की कि फरवरी का महीना धनु राशि वाले जातकों के लिए कैसा रहेगा। फलादेश प्रारंभ करने से पहले आपकी एक शिकायत को दूर करना चाहूंगा, क्योंकि अक्सर जब मैं कमेंट देखता हूं वहां लिखा हुआ होता है कि धनु राशि वाले जातकों के लिए किसी का भी वीडियो देख लो, अच्छा कोई नहीं बोलता। किंतु ये जो महीना आ रहा है, अर्थात फरवरी का महीना जो आ रहा है, यहाँ एक नहीं अपितु चार चार ग्रह आपके लिए फरवरी महीने को बनाने जा रहे हैं यादगार। आपके लग्नेश देवगुरु बृहस्पति, आपके भाग्येश सूर्य महाराज, आपके पंचमेश मंगल महाराज और आपके कर्मेश और सप्तमेश बुध महाराज इस महीने आपके लिए बेहद सुंदर अवस्था को दर्शा कर देंगे। और इस महीने आपकी ये शिकायत निश्चित रूप से दूर होने जा रही है, क्योंकि चार चार ग्रह आपके जीवन में फरवरी महीने में लगाने जा रहे हैं चार चांद। सर्वप्रथम स्थिति में चर्चा करेंगे कि आपका स्वास्थ्य दृष्टिकोण क्या संकेत दे रहा है। तो आपके लग्न के स्वामी होते हैं देवगुरु बृहस्पति और कहां विराजित हैं? पंचम भाव में। ये बहुत सुंदर अवस्था है जहां आपके व्यक्तित्व की स्थितियों के साथ आपका स्वास्थ्य दृष्टिकोण फरवरी के महीने में बहुत पुष्टता को दर्शाता हुआ पाया जाएगा। और एनर्जी कारक मंगल महाराज 6 फरवरी तक आपके लग्न में ही बने हुए हैं। ये आपके व्यक्तित्व को एक अलग सी एनर्जी देते हुए पाए जाएंगे। बात करें यदि धन दृष्टिकोण की स्थिति क्या संकेत दे रही है, तो आपके कर्मेश धन भाव में है, 14 फरवरी तक आपके भाग्येश धन भाव में है और अब धनेश अर्थात शनि महाराज भी वक्री से मार्गी हो गए हैं। इस महीने आप अनुभूति कीजिएगा कि धन से, फाइनेंस से रुके हुए कोई भी कार्य हैं, ये आपके पूर्ण होने जा रहे हैं। इसमें किसी प्रकार का संकोच नहीं है, क्योंकि 6 फरवरी के पश्चात आकस्मिक लाभ का स्वामी भी आपके धन भाव में जाने जा रहा है, अर्थात मंगल भाव, मंगल महाराज भी आपके लिए उच्चस्थ अवस्था को प्राप्त करेंगे धन भाव में। तो विशेष रूप से ये महीना धन से जो समस्याकृत अवस्थाएं आपको फेस करनी पड़ रही है, इससे आपको करता हुआ पाया जाएगा मुक्त। बात करें यदि कर्म दृष्टिकोण की, आपका कर्म क्या संकेत दे रहा है फरवरी के महीने में, तो आपके कर्म भाव का स्वामी बुध पहली ही तारीख पर आपके धन में जा रहा है। ये क्या संकेत देता है कि आपके कर्म द्वारा आप चाहे जॉब कर रहे हैं, आप चाहे व्यवसाय कर रहे हैं, कर्म दृष्टिकोण के आधार पर आपको धन से पुष्ट करते हुए पाए जाएंगे इस महीने बुध महाराज। और मैं अपने पूर्व के कई कार्यक्रमों में आपको बता चुका हूं कि बुध देव ये वो ग्रह हैं जिनके हाथ में 100 रुपए हों तो ये 100 के 100 आपको देकर जाते हैं। बस एक ही कंडीशन में कहीं उतार चढ़ाव देखने को मिलता है जब बुध केंद्राधिपति दोष में आ जाए धनु राशि वाले जातकों के लिए।
तो यहाँ कर्म दृष्टिकोण भी आपके लिए बेहद अच्छे लाभ दे रहा है। भाग्य दृष्टिकोण पर यदि हम चर्चा करें तो आपके भाग्य भाव के स्वामी सूर्य महाराज 14 फरवरी तक आपके द्वितीय भाव में बने हुए हैं। बहुत अच्छी स्थिति है। भाग्य से धन अर्जित करने की स्थिति यहाँ पर सूर्य महाराज बनाएंगे। 14 फरवरी के पश्चात ये आपके पराक्रम भाव में जाएंगे तो अच्छी स्थिति क्या है कि पराक्रम भाव में बैठकर भी अपने घर को देखेंगे। तो ये पूरा महीना भाग्य दृष्टिकोण से आपके लिए बेहद खास होने जा रहा है। और मेहनत तो हर व्यक्ति करता है, किंतु जिस व्यक्ति का भाग्य उसको साथ दे वही बनता है व्यक्ति व्यक्ति विशेष। साधारण गतिविधि में तो हर व्यक्ति मेहनत कर रहा है, किंतु भाग्य का साथ होना हमारे लिए आवश्यक होता है और इस महीने आपके लिए भाग्य परिपूर्णता से देता हुआ पाया जाएगा साथ। विद्या दृष्टिकोण की स्थिति पर चर्चा करते हैं तो एक तरफ गुरु महाराज का आशीर्वाद आपको प्राप्त हो रहा है, दूसरी स्थिति में आपके विद्या भाव के स्वामी मंगल महाराज 6 फरवरी तक आपके लग्न में हैं, उसके पश्चात उच्चस्थ अवस्था में आ जाएंगे। ये महीना विद्यार्थियों के लिए बहुत खास होने जा रहा है। कंपटीशन के अंदर जो तैयारी कर रहे हैं, हायर एजुकेशन को जो प्राप्त कर रहे हैं, इनको श्रेष्ठ कारक सफलता देने की बाध्यता मंगल महाराज लेंगे। क्यों? क्योंकि 6 फरवरी के पश्चात 1 2 3 4 चौथी दृष्टि से अपने घर को देखेंगे। ये आपके लिए किसी वरदान से कम नहीं है। एकाग्र चित्तता से विद्या पर फोकस बनाइए, बहुत अच्छे लाभ देखने को मिलेंगे। धनु राशि के यदि आप माता पिता हैं, संतान की विद्या से संबंधित चिंताजनक स्थिति में लिप्त हैं, तो भी ये महीना आपकी संतान के कर्म क्षेत्र की दक्षता के दम पर आपको बहुत बड़ा रिलीफ देने जा रहा है। बात करें यदि यात्रा दृष्टिकोण की स्थिति क्या संकेत दे रही है, तो आपके यात्रा भाव के स्वामी भी मंगल महाराज होते हैं और आकर विराजित आपके लग्न में है। 6 फरवरी को ये उच्चस्थ अवस्था में चले जाएंगे। ये एक संकेत है कि धनु राशि वाले जातक अगर फरवरी के महीने में चाहे भौतिक सुखों को अर्जित करने वाली यात्रा, चाहे व्यापारिक यात्रा करते हैं, दोनों ही गतिविधियां आपके लिए श्रेष्ठ कारक अवस्था को दर्शा कर देगी। इस महीने यात्राओं से आपको सफलता मिलना तय है। दाम्पत्य जीवन की यदि हम चर्चा करें तो दाम्पत्य भाव के स्वामी भी बुध महाराज द्वितीय भाव में जाकर विराजित हुए हैं। इसे बड़ा अच्छा माना जाएगा, जहां आपके पार्टनर आपके रिलेशन को बहुत अच्छे से बैलेंसिंग देते हुए पाए जाएं। आपके पार्टनर के भाग्य से धन अर्जित करने की स्थिति का योग आपको प्राप्त हो। किसी प्रकार से अंडरस्टैंडिंग रिलेटेड इशू देखने को मिल रहे हैं वो समाप्त हों और घुल मिलकर कुटुंब परिवार के साथ में आप इस महीने अच्छा आनंद प्राप्त करें। इस प्रकार का आशीर्वाद बुध महाराज की कृपा से आपको प्राप्त होने जा रहा है। बात करें यदि प्रेम दृष्टिकोण क्या संकेत दे रहा है तो फरवरी का महीना प्रेम संबंध रिलेशनशिप की स्थिति में भी बहुत अच्छा रहने वाला है। ये मेमोरेबल आपके लिए मंथ साबित होगा।
शुभ रंग की यदि हम चर्चा करते हैं तो इस महीने आपके लिए बेहद सुंदर अवस्था बन रही है। पीले रंग का, केसरिया रंग के, हरा रंग, रेड, ऑरेंज और व्हाइट का जितना ज़्यादा आप अपने आसपास में एनवायरनमेंट में प्रयोजन करते हो उतने श्रेष्ठ कारक लाभ आपके लिए निर्मित होते हुए दिखाई देंगे। शुभ दिवस की यदि हम चर्चा करें, कोई भी बड़ा कार्य यदि आपको करना हो प्रयास कीजिएगा रविवार के दिन, मंगलवार के दिन, बुध और गुरुवार के दिन कोई भी किया हुआ बड़ा कार्य जो कि आपको फाइनेंस से प्रभावित कर सकता है, आपके सफलता की स्थिति में बहुत अच्छी परसेंटेज बनाता हुआ पाया जाएगा। शुभ अंक की यदि हम चर्चा करते हैं तो एक, पाँच, तीन, छह और नौ इनको सिंगल डिजिट में या फिर मूलांक के टोटल में जो तारीख आ रही हो उस दिन आप कोई भी बड़ा कार्य करते हो निश्चित रूप से मिलती है आपको बहुत बड़ी सफलता। कर्म क्षेत्र में आपको श्रेष्ठ कारक लाभ लेने के लिए इस महीने ओम बुधाय नमः का जाप करना, चलते फिरते ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः का जाप करना, सूर्य देव को जल चढ़ाना और हनुमान चालीसा का पाठ करने का नियम यदि आप फरवरी के महीने में फॉलो करते हैं, ये चारों ग्रह दोनों हाथ से देंगे आपको सफलता। आशा करता हूं मेरे द्वारा दी गई ये जानकारी आपको पसंद आएगी। कल फिर से एक नई जानकारी लेकर आपके सामने उपस्थित होऊंगा। तब तक के लिए नमस्कार।